हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप? उम्मीद करता हूं आप सभी स्वस्थ होंगे और मस्त होंगे। आज के इस वीडियो में हम जानेंगे IgG और IgM के बारे में। जो टेस्ट आप अभी कोरोना के लिए करा रहे हैं, ये टेस्ट आपका पॉजिटिव है या फिर नेगेटिव है, ये आप कैसे इसे समझेंगे और ये कब आते हैं, कौन सा कब आता है, इसके बारे में भी समझेंगे। सो फ्रेंड्स, चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो और इस वीडियो को अंत तक ज़रूर देखिएगा। सारी चीज़ें आपको टेस्ट के बारे में, IgG क्या है, IgM क्या है, ये कब बढ़ते हैं, कब कम होते हैं, ये सारी चीज़ें आपको समझ में आ जाएंगी। सो वीडियो को स्टार्ट करते हैं फ्रेंड्स। दोस्तों, यहाँ पर मैं आपको समझाने के लिए एक लाइन बना रहा हूँ और इस लाइन पे आप यहाँ पर देखेंगे, एक लाइन मैं यहाँ से इस तरह से बना रहा हूँ, राइट। ये लाइन आपको, ये लाइन के बेसिस पर ही आपको सारी चीज़ें समझनी है। मान लीजिए आपको यहाँ पर इन्फेक्शन हुआ, मान लेते हैं, और ये इन्फेक्शन आपको सात दिन इसका इंक्यूबेशन पीरियड था। इंक्यूबेशन पीरियड यानी कि इन्फेक्शन आज शरीर में गया और ये सात दिन के अंदर अंदर डेवलप होके या फिर अपने प्रोसेस में आके आपको सिम्टम्स पैदा कर देगा, यानी कि सात दिन बाद आपको इसके सिम्टम्स आना स्टार्ट हो जाएंगे। तो ये है सेवन डेज। सेवन डेज यानी कि सिम्टम्स आने वाले दिन, जो यहाँ से आपको सिम्टम्स आएंगे। तो यहाँ पर क्या होता है, जो आपका IgG होता है, IgG अगर आपका पॉजिटिव है तो क्या होगा और IgM अगर पॉजिटिव है तो क्या होगा। मान लीजिए आपका इन्फेक्शन को सात दिन हो चुके हैं और आपने अब टेस्ट कराया IgM, यानी कि जो एंटीबॉडी टेस्ट है, ठीक है। तो एंटीबॉडी जब आप टेस्ट कराएंगे तो इस पीरियड में क्या होगा, इस पीरियड में जो आपका IgM है वो बढ़ के आएगा, राइट। ये टेस्ट आपका बढ़ के आएगा। अब ये जो चौदह दिन, मान लीजिए यहाँ से चौदह दिन आपके कंप्लीट हो चुके हैं, तो चौदह दिन पर क्या होगा, ये नीचे डाउन हो जाएगा, ठीक है। अब ये चौदह दिन पर अगर ये पॉजिटिव आता है, यानी कि सात दिन से लेकर के चौदह दिन के बीच में अगर आप टेस्ट कराते हैं तो आपका IgM पॉजिटिव आएगा। इट मीन्स, इसका मतलब है कि आपके अंदर जो इन्फेक्शन है वो रिसेंटली में आया है, चौदह दिन के अंदर अंदर आपके शरीर में इन्फेक्शन आया है और ये एक्टिव केस हो गया, ठीक है, यानी कि आपके शरीर में अभी इन्फेक्शन प्रेजेंट है, ओके। अब मान लीजिए अगर आपका IgG जो टेस्ट है वो पॉजिटिव आता है, तो ऐसी कंडीशन में आपको क्या करना होगा, ऐसी कंडीशन में आपको ध्यान रखना होगा, यहाँ से जो आपका IgG पॉजिटिव आया और यहाँ से ये बड़ा बड़ा हुआ और ये इस तरीके से ये चला जाएगा लॉन्ग टाइम के लिए। लॉन्ग टाइम के लिए यानी कि जैसे आ, आप ठीक हो जाएंगे, यानी कि ये चौदह दिन का टाइम निकल गया और जैसे ही आप रिकवर होंगे, ठीक होने के प्रोसेस में आएंगे, तो ये बढ़ के बढ़ के आ जाएगा और ये आपके ब्लड में डिटेक्ट हो जाएगा, राइट। तो ये डिटेक्ट हो रहा है, इसका मतलब कि आपके जो चौदह दिन थे, यानी जो आपकी बीमारी के दिन थे, वो आपके निकल चुके हैं, अब आप ठीक हो रहे हैं, आप रिकवर हो रहे हैं, ठीक है। तो यहाँ पर IgG का मतलब ये है कि आप ठीक हो रहे हैं और IgM का मतलब है कि आपके अंदर शरीर में अभी एक्टिव इन्फेक्शन है, ओके। तो ये अगर आपका पॉजिटिव आ जाता है तो ये आपके लिए बहुत बड़ी खुशखबरी है, बहुत अच्छी बात है ये, अगर आपके अंदर ये पॉजिटिव आ जाता है तो, ठीक है। अब ये आपका एक साल, छः महीने, तीन महीने, नौ महीने, ठीक है, ये डिपेंड करता है कि बॉडी आपका कैसा स्टेटस है, बॉडी का इम्यूनिटी क्या है बॉडी की, या फिर आप क्या खा पी रहे हैं, ठीक है, सारी चीज़ों पर निर्भर करता है कि ये IgG लंबे समय तक आपके शरीर में बना रहेगा, जिससे होगा क्या कि जब भी आपको कोई इन्फेक्शन अगर होगा, मान लीजिए कोई इन्फेक्शन अगर आपको होता है तो आपको ये ज़्यादा अफेक्ट नहीं कर पाएगा, यानी कि ये ज़्यादा आपको बीमार नहीं कर पाएगा। क्यों? क्योंकि आपके अंदर IgG ऑलरेडी बन चुकी है इम्यूनिटी, ठीक है। तो इस तरह से क्या होगा कि आपके अंदर जो इम्यूनिटी बन रही है ये इनको रिप्रेजेंट करते हैं। सो आज के इस वीडियो में आप सभी को समझ गया समझ में आ गया होगा IgM क्या है और IgG क्या है। तो IG यानी कि इम्यूनोग्लोबुलिन्स जो एंटीबॉडीज़ होती हैं और जो इम्यूनोग्लोबुलिन जी एंटीबॉडीज़ होती हैं, ये किन किन पर्टिकुलर टाइम्स पे आती हैं। तो ये चौदह सात से लेकर के चौदह दिन के बीच में बढ़ती है IgM। इसका मतलब है कि शरीर में इन्फेक्शन आ चुका है, शरीर में इन्फेक्शन अभी है। और अगर ये आपका पॉजिटिव आ रहा है तो इसका मतलब है कि आपके शरीर में इन्फेक्शन ऑलरेडी जा चुका है, ठीक है। प्रीवियस आपको इन्फेक्शन हुआ था, यानी कि पहले आपको इन्फेक्शन हुआ था, अब आपके शरीर में ये एंटीबॉडीज़ आ चुकी है और आप रिकवर हो रहे हैं, अब आपको घबराने की कोई भी ज़रूरत नहीं है। सो फ्रेंड्स, आज का वीडियो आप सभी को कैसा लगा? वीडियो अच्छा लगे तो शेयर करना न भूलें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल पर कमेंट करें और कमेंट कर हमें अपना फीडबैक ज़रूर बताएं आपको वीडियो कैसा लगता है हमारा। इसके साथ में अगर आप हमारे वीडियोस पर नए हैं, आप हमारे वीडियोस को पहली बार देख रहे हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर करें लाल बटन दबाकर, जिससे कि हमारे आने वाले लेटेस्ट वीडियो, नई वीडियो आप तक आसानी से पहुंच सकेगी। सो फ्रेंड्स, फिर मिलते हैं एक नई वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, ठीक है, thanks for watching, have a nice day.